दिखो जो बहुत important topic है simple interest होती क्या है सूध हम कहते है अब दिखो principal into rate into time upon hundred principal जो amount फर्स करो मैं किसी को 30,000 रोपय देता हूं कितने person पे 10% पे तो rate हो गया 3 साल के लिए time हो गया तो दिखो principal की जगह मैंने 30,000 rate की जगह 10 time की जाए 300,000 पुट किया और यह मेरे पास simple interest आगे 9,000 तो क्या मैं से 9,000 वो मुझे वापिस करेगा नहीं वही मेरे original 30,000 भी तो वापिस करेगा तो total amount क्यों होती है principal plus simple interest जो क्यों हो जाएगी 39,000 वेरी वेरी